आईपिल के आउक्षिन में जब सुरेश रेना को किसी टीम ने नहीं खरीदा तो बहुत सारे लोगों के मन में नराजगी थी और मिस्टर आईपिल क्या से आईपिल में नहीं हो सकते हैं लेकिन आप एक कब बहुत अच्छी खबर आई है और खबर ये है कि सुरेश रेना की आईपिल में वापसी हो रही है लेकिन इस बार नए अफ्तार में सुरेश रेना दिखेंगे जी हां नए अफ्तार में योकि अब तक तो मैदान पर खेलते वे दिख रहे थे लेकिन इस बार कॉम बॉक्स में दिखेंगे यानि कि कॉमेंटरी करते वे सुरेश रेना आपको उनको सुन सकते हैं तो सुरेश रहना की IPL में यकीनन वापसी हो चुकी है लेकिन as a commentator वो आपको देखेंगे यानि कि रभी शास्री जो की लगातार साथ साल से अभी भारती टीम के coach थे वो भी वापसी एक तरीके से कहेंगे कि अपने second phase की शुरुआत करेंगे commentary की और उनके साथ सुरेश रहना को भी रोग पर क्यार लिया है स्टार स्पोर्च ने और हिंडी commentary में सुरेश रहना और साथी साथ रभी शास्री आपको commentary करते हुए दिखेंगे सबसे अच्छी बात यह है कि सुरेश रहना जैसे खिलाडी IPL से दूर रही नहीं सकते थे और किसी भी broadcaster क ऐसी खिलाडी की जरूरत पड़ती है जो कि मिस्टर IPL का जिनके उपर तमगा हो जो कि लगातार 12 सीजल चन्नाई के लिए खेले थी और कमाल के बल्लेबास थे इसमें कोई शक नहीं है और वाके में जितने भी सुरेश रहना के फैंस है उनके लिए काफी खुशी का पल है क कि कम से कम सुरेश रहना की आवास जो है वो कॉम बॉक्स में आपको सुनने को मिलेगे उनकी क्या राय है पर्टिकुलर मैच के बारे में वो आपको सुनने को मिलेगे तो रहना की वाफी हो चुकी IPL में है आपको कैसे लगी स्टोरी आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताए वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजेगा